है कि इस तरह से हमने देखा कि प्रॉटीन हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है वर और हमें कितना प्रोटीन डिली-ל्रिकॉाइड हम अपना खाने में क्या क्या चीजे एड करें या मिस्कि रेक्वियर्मेंट पुरा परसकी है हमें तो आहिए 56 ग्राम की रिक्वाइर्मेंट है पर डे और कोई एक्टिव इंडिविजिवल है और रेगुलर एक्सरसाइज भी करते हैं तो उनके रिक्वाइर्मेंट बढ़ जाती है 1.2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट के इसाफसन को प्रोटीन लेना होता है और इसमें एक्जामपल हैं कि 70 kg को इनविजिवल है तो उसको 84 ग्राम पर डे की प्रोटीन के रिक्वाइर्मेंट होती है और जो बॉडी बिल्डर हैं और जिम में रेगुलर जाते हैं और हैवी एक्सरसाइस करते हैं तो उनको 1.5 तो 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट के बच्चों में कि उनकी ग्रोइंग एज होती है इसमें प्रोटीन की रिक्वारेंट बढ़ जाती है 1.2-1.5 ग्राम पर किजी वड़ी वेट के साफ से उनको प्रोटीन लेना होता है तो आई आप जानते हैं कि प्रोटीन हमें किन-किन फूड आइटम से मिल सकता है गेजिटे हम प्रोटीन से एक प्रोटीन रहता है लेक्त है अच्छा होती कल परोटीन कि अगयूं कंपलेक्स कारफ कि बात करें तो डेय। राचि और चन ऐख से भी वामें वह इता है both हैं कुछ वेश्रेटेबंस ईसमें हमें प्रोटीन अच्छी मातर हैं मिल जाता है उसमें सबसे पहला आता है सोया steal में लबळ ऑफ्सषैंज बैंटा प्रोटीन से बन्ते हैं उसमें 35% अधे प्रोटीन हमें मिल जाता है और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें हमें साहरे एसेंजिन sweet pro rice clim जिसमें पिष्टा, काजू, बदाम अक्रोट और पंकिन सीड्स इसमें लगभग 10-15% तक हमें प्रोटीन मिल जाता है तो नॉन वेजिटरियन सोर्सीज में एक आइडियल प्रोटीन माना जाता है एक एग में लबबग 6 क्राम प्रोटीन रहता है और इसमें सारे एसेंशनल अमायनो अचिर्स में मिल जाते हैं तब बैलेंस और एक कम्प्लीट प्रोटीन एग को माना गया है इसी तरह से मीट, चिकन, फिश यह भी अच्छी कॉन्टिटी में प्रोटीन मिल जाता है लबबग 20-25% तक इन सम में प्रोटीन रहता है